सर्वेभ्यो नमः। मैं राजेश्वराचार्य संस्कृतम। हमसे एक दिन एक सज्जन ने कहा कि आप गुरुजी सर्वेभ्यो नमः कहते हैं, सर्व में तो दुष्ट और सज्जन सभी आ जाते हैं, तो आप दुष्टों को भी प्रणाम करते हैं। मैंने कहा कि दुर्जनम प्रथमम वंदे, मैं तो दुष्टों को पहले प्रणाम करता हूँ। सज्जन को हम करें या न करें, पर हमको यह विश्वास है कि सज्जनों को हम प्रणाम नहीं करेंगे तो भी वे लोग हमारे लिए प्रिय हैं और हम उनके लिए प्रिय रहेंगे। और वैसे भी बताऊं, मेरा यह स्वभाव है कि समस्त सृष्टि में समस्त जीवों को हम प्रणाम करते हैं नित्य। आ ब्रह्मलोकादाशेषात् आलोकालोक पर्वतात् ये वसन्ति द्विजा देवास्तेभ्यो नित्यं नमाम्यहम्। मैं नित्य उन सभी शक्तियों को, उन सभी जीवों को हम प्रणाम करते हैं, कोटि कोटि वंदन करते हैं। सर्वः परमात्मा को कहा गया है और हम परमात्मा से लेकर के समस्त जीवों को प्रणाम करते हैं। आज हमारे वीडियो बनाने का उद्देश्य यह है कि हमारे पंडित वर्ग जो हैं, कर्मकांड क्षेत्र में काम करने वाले, पौरोहित्य कर्म करने वाले, उन लोगों के लिए यह वीडियो सहायक है, उनके लिए हम बना रहे हैं। क्योंकि प्रायः वे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा पद सही है, कौन सा पद गलत है, मैं बोलूं क्या बोलूं क्या न बोलूं। कोई बड़ा पंडित आ जाए तो उसके सामने कई बार लोग अटकते हैं बोलने से कि मैं जो बोलता हूं वो शुद्ध बोलता हूं कि अशुद्ध बोलता हूं, ये खुद उनको नहीं पता होता है। बस रट लिए हैं या सुन लिए हैं, याद कर लिए हैं और पंडिताई करते हैं। मेरा उद्देश्य उनके लिए सहायता प्रदान करना है। आज मैं चार त्रुटियों का संशोधन बताऊंगा। वे लोग स्वयं उच्चारण करके चेक कर लें कि क्या वे लोग इस प्रकार की त्रुटि करते हैं। यदि करते हैं तो उनका आज संशोधन कर लें। पहले तो मैं एक वीडियो इसमें लगा रहा हूं, इस वीडियो को आप लोग सुनिए। ये सज्जन, इन मेरा उद्देश्य इनका चेहरा दिखलाना नहीं है, पर ये किस प्रकार से त्रुटि कर रहे हैं। हम सब जल से जो है शरीर को प्रक्षालित करते हैं, प्रक्षेपण करते हैं, छिड़काव करते हैं कि जल में वह शक्ति है जो भगवान विष्णु का नाम लेते ही, पुंडरीकाक्ष का नाम लेते ही हमें बाह्य और आभ्यंतर की शुद्धि कर देगी।
आप पहले वीडियो सुन लें।
ओम नमो अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्था गतोऽपि वा यः स्मरेत् पुण्डरीकाक्ष सौभाग्य भयंतर शुचिः ओम पुण्डरीकाक्ष पुनातोः ओम पुण्डरीकाक्ष पुनातोः ओम।
नमो अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोऽपि वा यः स्मरेत् पुण्डरीकाक्षं स्वबाह्य भयन्तरः शुचिः ॐ पुण्डरीकाक्ष पुनातोः ॐ पुण्डरीकाक्ष पुनातोः ॐ पुण्डरीकाक्ष।
सबाह्याभ्यंतर शुचि, बाह्य और आभ्यंतर पवित्र हो जाए, इसलिए भगवान विष्णु, भगवान पुंडरीकाक्ष का नाम लिया जाता है। पुंडरीकाक्ष वे ही हैं जो हृदय गुहा में स्थित हैं, विद्यमान हैं, विराजमान हैं। प्रत्येक प्राणियों के हृदय गुहा में जो विराजमान हैं, ऐसे विष्णु का वहाँ नाम जो है पुंडरीकाक्ष है। उनका नाम स्मरण करते ही भीतर और बाहर की शुद्धि हो जाती है। तो आप सबने सुना होगा कि इन्होंने त्रुटियां की, सबाह्याभ्यंतर के जगह पर इन्होंने भयंकर शुचि ऐसा कुछ बोला और फिर बोला पुंडरीकाक्ष पुनातुः पुनातुः। देखिए पुनातुः में विसर्ग लगाया इन्होंने, तो यह जान लीजिए कि यह पुनातु जो है लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। इसका अर्थ है कि पुंडरीकाक्ष हमें पवित्र करें, शुद्ध करें, यह भावना है। तो पुनातु में विसर्ग नहीं होता है, पुनातु नहीं बोलना चाहिए, पुनातु बोलना चाहिए। तूता मंतु ये सब प्रत्यय हैं, विसर्ग नहीं होता है। तो यदि कोई विसर्ग बोलता हो तो ठीक कर ले। वैसे यह वीडियो बनाते हुए मेरा भी मन कर दिया कि यह मंत्र मैं बोलूं। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोऽपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं स बाह्याभ्यन्तरः शुचिः। आसन पर बैठते ही सबसे पहले इसी से तो शुद्ध हुआ जाता है, तो कम से कम इसका उच्चारण तो शुद्ध कर लेना चाहिए। पुनातुः में विसर्ग नहीं लगाना चाहिए, ठीक। यह पहला संशोधन। अब दूसरा है, लोग बोलते हैं समर्पयामि ही, तो समर्पयामि ही में भी विसर्ग लगाते हैं, वहां पर भी विसर्ग नहीं है। समर्पयामि यह लट लकार वर्तमान काल उत्तम पुरुष एक वचन का धातु रूप है। तो समर्पयामि जैसे आप पठामि बोलते हैं, लिखामि पठामि हसामि, ऐसे ही जो है समर्पयामि, यहाँ विसर्ग नहीं होना चाहिए। आप यदि ऐसा बोलते हैं तो चेक करिए और शुद्ध कर लीजिए, विसर्ग को हटा दीजिए तो आपका उच्चारण शुद्ध हो जाएगा।
यह दूसरा संशोधन पूरा हुआ। अब तीसरा, मैं सुनता हूँ कि जब पाठ पूरा होता है या कुछ भी समर्पित करते हैं देवी को, भगवती को, तो कहते हैं कि यत् कृतम कर्म तत् श्री देव्यार्पणमस्तु। वहाँ पर लोग देव्यार्पणमस्तु, देव्यार्पणम या बोलते हैं, जबकि या नहीं है, यकार है, य बोलना चाहिए। देवी अर्पणम, अब यहाँ ई और अ में यण संधि है तो यकार होगा, या यानी आ का साउंड नहीं होगा, अ का साउंड होगा, देव्यर्पणमस्तु। अब देव्यार्पणमस्तु मत बोलिएगा, चेक कर लीजिए, मैंने बहुतों के मुख से सुना है, इसलिए उच्चारण सही कर लीजिए। दे, श्री देव्यर्पणमस्तु। अब चौथा संशोधन है कि जब भी पूजा पूरा कर लेते हैं तो जल लेकर के बोलते हैं अनेन कृतेन पूजा कर्मणा श्री गणेशः प्रियताम न मम, श्री गणेशः प्रियताम न मम। यहाँ पर श्री भगवती प्रियताम न मम। अभी यहाँ पर यदि हम भगवती कहेंगे तो वहाँ पर विसर्ग नहीं होना चाहिए, एक वचन है तो विसर्ग नहीं होना चाहिए। देवी है तो देवी बोलिए, देवी ही मत बोलिए, तो यह भी त्रुटि है। और जब आप एक वचन यहाँ बोलते हैं, श्री गणेश बोलते हैं तो प्रियताम बोलिए, और गणेशाम्बिके द्विवचन बोलते हैं तो प्रियताम बोलिए, और जब बहुवचन बोलते हैं देवाः प्रियंताम न मम, तो एक वचन कर्ता के साथ एक वचन की क्रिया होनी चाहिए। श्री गणेशः प्रियताम न मम। आगे श्री गणेशाम्बिके यह द्विवचन है तो प्रियताम न मम, देवाः प्रियंताम न मम। तो यहाँ पर जो है प्रियताम, प्रियताम, प्रियंताम यह जो है रूप चलेगा। इसी प्रकार से आप सब अपना संशोधित कर लीजिए। ठीक है, आज का यही। ओम नमः शिवाय।